जावर चमन प्राश प्रो रेस्टिंग लीग पावर वाई तांज अपने अब मुकाबला है उनहत्तर किलोग्राम वर्ग का रेवांता मुंबाइ गुरुडा की और से आ रही हैं युनारिट स्टेट सभ अमेरिका दोल की इनकी टीम कप्तान एडलाइन गुरुड़। ढवर चमन प्राश प्रो रजवेर की बारतियं मुल की नकी प्रियाद रखिए अडलाइन ग्रेट तीन बार विश्व चैंपियन रहे चुकी सबसे प्रसिद रेस्लर जो इस प्रो रेस्लिंग लीग के अंदर मशक्कत करती हुई और उनके पास मौका है अगर ये बाउट जीतती है तो अपनी टीम को जीत दिला देंगी क्योंकि रेवांताज मुंबाई गरुन तीन दो से आगे है यहां पर जीते तो ये मुकाबला भी मुंबाई के हक में विलीक इस माइने में बहुत ही महत्रपूर्ण है कि यहां की उभरती हुई पहलवानों को वर्ल्ड चेंपियन के जल्वे देखने को मिलेंगे अपने सामने जी हां और इसी बीच एक दर्शक का ट्वीट आते हुए कि एडलाइन ग्रेट उनको लाइनिस की याद दिलाती है जब भी मैट पे आती है एक शेर नी की तरह उतरती है और वहीं नजर आ रहा है और पहले एक अंक बटो रहा है और उसके बाद अपना मौका ताड़ा दो पहले दो अंक बटो रहे थे उसके बाद भारंदाज लगाया और वहीं उन्होंने छोड़ दिया और लगता है यह अगर ऐसा ही चलता रहा तो यह भी लड़ाई कहीं शेर और मेंने की लड़ाई बनके ना रह जाए जाए पहले अच्छी तरह से जानती है एडलाइन ग्रे पॉइंस अपने नाम करें इस जादा कॉंफिडेंट दिखती है अश्वास दिखती है जब मैट पर उतरती है जहां पर भी चुपी कॉंटेस्ट खेला है उन्होंने अभी तक पीड़ाई एल के अंदर ऐसा लगा है कि कोई किसी तरह का खत्रा उनकी ओपर नहीं बनाए दो अब लाइन ग्रेने बहुत ही सहस्दा के साथ यह अंक्रबटोरे और बड़त को कर दिया है 60 अब बठट चिकन की बहुत चौकीन अडलाइन ग्रेट कहते हैं उनकी मदर जो है कि मा जो है यूएस के अंदर बहुत बठट चिकन बनाती है उनके लिए और अगार भारतिये ड लीग में अपने प्रतिव दंवी को समाप्त कर रही है एक के बाद एक हरा रही है अपने मैच जीत रही है और अपने खाली समय का भी भरपूर इस्तिमाल करती है में मेंटल फिटनेस के लिए ताज में भी देखे आई है चली अच्छी बात है फिलाल तो यहां जो मुकाबले चल रहे हैं दो मुकाबले उन्होंने टेक्निकल फॉल से जीते हैं और एक मुकाबला बिल्कुल करीक परीब टेक्निकल फॉल जैसा ही था जहां वो दस एक से वेसरीसा को हराने में काम्याव हुई थी लेकिन फिलाल दो मिनिट इस राउंड के हो चुके हैं और छे शुन की एहम बढ़त पिछले पांच साल में वर्ड चैंपिंशिप्स के अंदर तीन बार गोल्ड मेडल जीता है उन्होंने दो बार ब्रॉंज के साथ संतोष करना प क्योंकि चार दो की बढ़त ले लिए उन्होंने महस्ट दो मिनट अठारा सेकंड में उन्होंने स्टेडियम की छत दिखाने के लिए मजबूर कर दिया अपनी अपनेंट को जी बिल्कुल और उस टेक्टिकल पॉइंट के साथ ही रिवांता मुंबाई गरुडा की कप्तान उन्हें अपनी टीम को एक और जीत दिलाई एडलीन ग्रे विनिंग बाई पॉल और निकी के पास कोई मौका ही नहीं था पूरे दो मिनेट बहुत स्ट्रगल किया उन्होंने और आखिरकार फार गई इसना लगा जैसे पसीना भी नहीं बहाया और जीत दर्च करके वाफस जा रही है अपने केमे की तरफ अडलाइन ग्रे डोमिनेट करती हुए इस पाउट को एक बात फिर ना सिर्फ मुकाबले जीत रही है बलकि लोगों का भारतियों का दिल भी जीत रही है अपने उम्दा अंदाज से अपने उम्दा अंदाज से Well, of course, I'm with Adaline. Adaline, congratulations once again. I just want to ask you, has winning become a habit? Yes, it has and it's gonna stay a habit. Oh my God, that's a good one to keep, I must say. Tell me, is it really easy? The series has been a cakewalk for you? You know, I'm trying to do a couple new moves, so it's not easy. It's taking me out of that normal mindset that I'm used to scoring my go-to moves and I'm having to focus on some areas that maybe aren't my strongest points. So it has not been a, I know it might look like that by the score, but these girls are tough out here and they're putting up a good fight. So what are your plans for the semis now? The semis? I got a couple tricks up my sleeves. I'm hoping to get something pretty exciting. So tell me one thing, Mumbai has been very dominating in this series. What is the reason behind that? You know, I think it's our coach. We got an awesome leader right with us and we just have put a lot of trust in each one of our teammates and they're getting the job done on the mat. So, yay coach! That's a fabulous coach out there. Now tell me one thing, what are your, who do you want to fight against in the finals? You know, I think my best match so far has been against Vasilisa Mazalouk and the Bangalore team, or the Bengaluru team really has a strong team and I think they could put up a fight against us. So I think it'd make a great finals match, but we'll have to see who makes it there. So one of our viewers has actually tweeted and they've called you a lioness. Any comments on that? I like it. I like it.